हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ राजमा सैंडविच की रेस्पी तो चलिए सुरू करते हैं सो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ बहुत हेल्दी सी रेसिपी सेयर करूंगी ब्रेक्फास्ट की और लंच पॉक्स की जो की है राजमा सैंडविची को बनाने के लिए मैंने बॉयल आलू बॉयल राजमा लिया एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला उसमें प्याज फ्राई किय फिर मैंने उसमें मैश किया हुआ राजमा और आलू डाल दिया उसके बाद मैंने उसमें काट के थोड़ी सी हरी मेच टाली नमक खल्दी और चाट मसाला साथ में थोड़ा सा जीरा पाउदर डाल के मैंने अच्छे से उसको मैश करके फ्राई कर लिया और यह बच्चों के लिए बहुत अच्छा option है क्योंकि बच्चे नहीं खाना चाहते हैं राजमा अब इसको बनाने के लिए साथ ही देखे फ्रेंट्स मैंने ले लिया है ब्रेड और इसके अलावा मेरे पास रेफ्टोवर रोटी है तो मैं इसका भी यूज करूंगी इसको फिल करके बनाने के ल और फिर दूसरे ब्रेड में भी सॉस अपलाई कर लूँगी उसके बाद मैं इस पर यह फिलिंग डालूंगी और दोनों ब्रेड को आपस में चिपका के और फिर इसको फ्राई करूंगी तवे पर और फ्रेंट्स बच्चों के लिए बहुत ही हैल्दी ऑप्शन है आप भी जरूर ट्राई करें बच्चे राजमा खाना पसंद नहीं करते हैं मेरी भी फाइव एस की बेटी नहीं खाती है राजमा तो मैंने ये ट्रिक अपनाई और उसने राजमा भी खा लिया और उसको पता भी नहीं चला तो फ्रेंट्स आप भी जरूर ट्राई करें सो फ्रेंड्स देखें बातो बातो में मेरा सैंड्विच भी तयार हो गया है अब चलिए मैं इसको फ्राइ कर लेती हूँ फ्राइ करने के लिए देखें मैंने मत्यमाच पे एक तवा ले लिया है आपके पास पैन तवा जो हो ले ले उसमें आप ओयल, घी, बटर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं वो लगा दे थोड़ा सा फिर ब्रेड्स को हम अच्छे से दोनों तरफ से सेग लेंगे प्रेस करते हुए तो देखें यहाँ पे मैं ब्रेड को दबा रही हूँ और फिर इसको मैं सेग के दोनों तरफ से तयार कर लेनी हूँ और मेरा बहुत ही हेल्थी और यम्मी सा सैंडविच बनके तयार हो जाएगा प्रेड्स मैंने इसमें किसी सालड का यूज नहीं किया जैसे प्याश टमाटर, खीरा वग्यरा आप चाहें तो डाल सकते हैं मुझे मेरी बैटी को टिफिन में देना था और वह बिल्कुल वह निकाल देती इसलिए मेंने डाला ही नहीं तो आप चाहें तो डाल सकते हैं और देखें यहाँ पे मेरा सैंडविच तयार हो रहा है और बस एक सेगेंड और लगेगा और यह बिल्कुल रेडी हो जाएगा और देखें फ्रेंड्स दोनों तरफ से कितना अच्छी सिख के तयार होगा फ्रेंड्स देखें मेरा है नाश्कता बनके बिल्कुल तयार है आप खुद खाएं बच्चों को खिलाएं और सबको बहुत पसंद आएगा मेरे पास जो लेफ्ट ओवर रोटी थी मैंने देखें उसमें भी सॉस लगा के और फिल करके सेग लिया है और मैंने इसको सर्फ कर लिया है साथ में मैंने ली है थोड़ी सी बुचिया और टोमेटो केजब आप भी इसको अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ इंजॉय करें वीडियो को लाइक करना ना भूले थैंक यू